नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 2022 में जो भी आपके शिखर सम्मेलन आयोजित हो चुके हैं और आने वाले समय में जो भी सम्मेलन आयोजित किए जाएंगे उनसे जुड़े हुए सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चाहे आप किसी भी प्रकार के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आज यानी कि संडे को दिन में 12 बजे Unacademy के ऊपर एक कॉम्बैट यानी कि लाइव स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है। तो यह जो टेस्ट है वो दिन में 12 बजे होगा, जिसमें आपको 50 मिनट में 40 प्रश्न करने होंगे और अगर आपकी यहाँ पर टॉप रैंक आती है तो Unacademy का जो SSC का कोर्स है उस पर आपको भारी डिस्काउंट दिया जाएगा। तो इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दोनों जगह पर मिल जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप इस टेस्ट में इनरोल कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो आपके प्रश्न हैं वो इंग्लिश, मैथ, जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग के होंगे और 50 मिनट में आपको इन सारे प्रश्नों को सॉल्व करना होगा। तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इसे ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसके अलावा Unacademy के ऊपर मेरी लाइव क्लास होती है, जिसमें हम लोग दिन में एक बजे वाली क्लास में इस समय करंट अफेयर का रिवीजन कर रहे हैं। रात में जो आपकी 10 बजे वाली क्लास है इसमें हम लोग टॉपिक वाइज जीके को डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन क्लासेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ही आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करिए और आप मुझे Unacademy पर फॉलो कर लीजिए। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में ई गवर्नेंस के ऊपर जो आपका 24वां सम्मेलन हुआ है, इस सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? तो ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। अगर हम लोग इस 24वें सम्मेलन की बात करते हैं तो इसका आयोजन तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में किया गया। कहां पर हुआ? तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में इसका आयोजन किया गया। यानी कि इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको यह भी ध्यान रखना है कि जो हमारे यहाँ पर department of administrative reform and public grievances है और जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी है, इसके द्वारा इस सम्मेलन का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में जो डिफेंस एक्सपो है इसका आयोजन कहाँ प्रस्तावित था? हालांकि ये मार्च में होने वाला था, लेकिन कुछ कारणवश इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। लेकिन आपको ये जरूर ध्यान रखना है कि यह जो डिफेंस एक्सपो है ये आयोजित होगा गुजरात की राजधानी गांधीनगर में। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 2020 में इसका जो पिछला संस्करण था वो लखनऊ में आयोजित किया गया था। इस बार का विषय क्या होगा? तो विषय होगा India as a defence manufacturing hub, ये इसका विषय इस बार रहेगा। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में विश्व सतत विकास सम्मेलन का आयोजन किसने किया है? तो ये जो सम्मेलन है इसका आयोजन तेरी नाम की संस्था ने किया, यानी कि द एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा इसका आयोजन किया गया। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे पीएम नरेंद्र मोदी साहब हैं उन्होंने इसको एड्रेस किया और the energy and resources institute के द्वारा इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का जो तीसरा एडिशन है इसका आयोजन कहां पर हुआ? तो इसका आयोजन दिल्ली में किया गया। ऑप्शन डी हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस के 36वें संस्करण का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर का यह एक सम्मेलन है और इसका आयोजन हमारी राजधानी दिल्ली में किया गया है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब इसके बारे में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ की जो मिनिस्ट्रीज हैं जिसका नाम माइंस एंड अर्थ साइंसेज है, उसके द्वारा आपके जो पड़ोसी देश हैं बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका, इन सभी के साथ मिलकर के इसका आयोजन किया गया। विषय भी जरूर ध्यान रखिएगा। तो इसका विषय रहा है geo sciences the basic science for sustainable future. मार्च महीने में इसका आयोजन आपकी राजधानी दिल्ली में किया गया था। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने किसके साथ मिलकर विंग्स इंडिया 2022 का आयोजन किया? तो ये जो विंग्स इंडिया 2022 है इसका आयोजन फिक्की के साथ में मिलकर के किया गया है। यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो विंग्स इंडिया प्रोग्राम है ये हैदराबाद में बेगमपेट एयरपोर्ट पर आयोजित किया गया। तो हमारे यहाँ के जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है उसने फिक्की के साथ मिलकर के इसका आयोजन किया। विषय की अगर हम लोग बात करते हैं तो India at 75 new horizon for aviation industry, क्या रहा? India at 75 new horizon for aviation industry इसका विषय रहा है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस देश की अध्यक्षता में पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का वर्चुअल तरीके से आयोजन किया गया? तो इसका आयोजन इस बार श्रीलंका में किया गया है। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा श्रीलंका की जो आर्थिक राजधानी कोलंबो है वहां पर इसका आयोजन किया गया और श्रीलंका ने इस सम्मेलन को होस्ट यहाँ पर किया था। हमारे पीएम यानी कि नरेंद्र मोदी साहब ने इसमें भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया था। विषय भी आपको जरूर ध्यान रखना है। तो इसका विषय था Towards a resilient region, prosperous economies, healthy people, ये इसका विषय था। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में जो सूरजकुंड मेला है इसके 35वें संस्करण में भागीदार देश कौन रहा है? तो पहले आपको ये ध्यान रखना है कि हरियाणा का जो फरीदाबाद जिला है वहाँ पर सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय मेले का आयोजन किया जाता है और इस साल जो 35वां संस्करण था इसमें भागीदार देश था उज्बेकिस्तान। कौन था? उज्बेकिस्तान था। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में सूरजकुंड मेले के 35वें संस्करण में थीम राज्य कौन सा रहा, यानी कि हमारा विषय स्टेट कौन सा था? तो विषय स्टेट इसमें जम्मू कश्मीर था। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो आपको ये जरूर ध्यान रखना है कि इस साल 35वां संस्करण था, हरियाणा में हर साल इसका आयोजन होता है। थीम स्टेट हमारा जम्मू और कश्मीर था और उज्बेकिस्तान हमारा यहाँ पर साझेदार देश रहा है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में United Nation Convention on Climate Change के कॉप 27 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको ये पता होगा कि पिछले साल जो कॉप 26 है वो आपके ब्रिटेन के ग्लासगो में हुआ था। इस साल कॉप 27 होगा और ये आयोजित किया जाएगा मिस्र में। कहाँ पर? मिस्र में इसका आयोजन होगा। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि मिस्र में एक शहर है जिसका नाम है शर्म अल शेख और इसी शहर में कॉप 27 का आयोजन प्रस्तावित है। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 में यानी कि अगले साल इसका जो कॉप 28 है इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा कॉप 28 का जो आयोजन है ये यूएई में किया जाएगा। कहां पर? संयुक्त अरब अमीरात में इसका आयोजन 2023 में होगा। तो यहां पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है इसका आयोजन किस देश की अध्यक्षता में किया जाएगा? यानी कि इस साल जी ट्वेंटी सम्मेलन का होस्ट नेशन कौन होगा? तो ध्यान रखिएगा इस साल इसका होस्ट होगा इंडोनेशिया। कौन होगा? इंडोनेशिया इसका होस्ट होगा। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि 15 से 16 नवंबर को इसी साल इंडोनेशिया की अध्यक्षता में बाली में इसका आयोजन किया जाएगा। विषय की अगर हम लोग बात करें तो रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर ये इसका विषय रहा है। 2021 में इसका आयोजन इटली देश में किया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगले साल 2023 में भारत में इसका आयोजन होगा और उसके अगले साल यानी कि 2024 में ब्राजील में इसका आयोजन किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा, बात हो रही है यहाँ पर एससीओ की, और इसका इस साल जो सम्मेलन है वो आयोजित होगा उज्बेकिस्तान की अध्यक्षता में। कहाँ पर? उज्बेकिस्तान की राजधानी ता, समरकंद में इसका राजधानी नहीं, समरकंद में इसका आयोजन होगा 15 से 16 सितंबर 2022 को। तो जरूर ध्यान रखिएगा, ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगर हम पिछले साल की बात करें यानी कि 2021 की बात करते हैं तो एससीओ का जो समिट है वो ताजिकिस्तान के दुशानबे में हुआ था। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में शंघाई सहयोग संगठन के सरकार के प्रमुख का जो सम्मेलन होता है इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? ध्यान रखिएगा कि एससीओ के दो सम्मेलन होते हैं, एक तो इसका मेन समिट होता है और एक यहाँ पर सरकार के प्रमुख का सम्मेलन होता है। तो सरकार के प्रमुख का जो सम्मेलन है वो चीन की अध्यक्षता में किया जाएगा इस साल। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। 2021 की अगर हम बात करें तो कजाकिस्तान की अध्यक्षता में वर्चुअली ये हुआ था। 2020 में इसको होस्ट किया था हमारे देश भारत ने, और इस साल यानी कि 2022 में चाइना के द्वारा इसको होस्ट किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 के लिए जो 40वां आसियान सम्मेलन है इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो 40वें आसियान सम्मेलन की बात करें, इसका होस्ट नेशन कंबोडिया है इस साल, तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि जब हम लोग आसियान की बात करते हैं तो ये हमारे दक्षिण पूर्वी एशिया के 10 देशों का एक संगठन है जिसका हेडक्वार्टर आपको जकार्ता में मिलेगा। तो विषय की बात करते हैं, इस साल जो इसका विषय है वो आपका है ASEAN ACT addressing challenges together. क्या है? ASEAN ACT addressing challenges together इसका विषय है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। और मुझे जरा आप लोग कमेंट में ये बता दीजिए कि पिछले साल जो आसियान का सम्मेलन हुआ था उसका होस्ट नेशन कौन सा था, यानी कि अध्यक्ष देश कौन सा था, वो आप कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में किस वर्ष इंटरपोल की इक्यानवीं महासभा का आयोजन किया जाएगा? तो ये साल हमारा 2022 का ही होगा, आपको पता होगा। इंटरपोल की अगर हम बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन या क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम है। फ्रांस के लियोन शहर में इसका हेडक्वार्टर है और इस साल जो इसकी इक्यानवेवीं महासभा है वो आपके भारत में आयोजित की जाएगी। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगर हम लोग 2021 के महासभा की बात करते हैं तो वो टर्की देश में आयोजित किया गया था।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में जो विश्व हिंदी सम्मेलन है वो किस देश में आयोजित किया गया था? तो ध्यान रखिएगा ये सम्मेलन हुआ था फिजी देश में। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1975 में पहली बार ये जो सम्मेलन है वो 10 से 12 जनवरी को हुआ था और इसीलिए 10 जनवरी को हम लोग हर साल विश्व हिंदी दिवस भी मनाते हैं और बारहवां सम्मेलन 2021 में फिजी देश में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में किस देश की अध्यक्षता में चौदीसवें चौदहवें ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो ये जो हमारा चौदहवां ब्रिक्स सम्मेलन है इसका होस्ट होगा चाइना। कौन होगा? चाइना इसका होस्ट होगा। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि पिछले साल यानी कि 2021 में जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ उसको होस्ट हमारे देश भारत ने किया था और इस साल जो इसका चौदहवां समिट है इसको होस्ट करेगा चाइना। थीम की बात करते हैं तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, foster high quality BRICS partnership user in a new era for global development, ये इसका विषय होगा। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन है ये किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो अड़तालीसवें जी से, जी सेवन शिखर सम्मेलन की बात करें इसे होस्ट करेगा जर्मनी। कौन होस्ट करेगा? जर्मनी करेगा। पिछले साल आपको याद होगा यूके के द्वारा इसे होस्ट किया गया था। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इस साल यानी कि इसी महीने 26 से 28 जून को इसका आयोजन किया जाएगा। विषय की अगर हम बात करें तो progress towards an equitable world ये इसका विषय है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में बायो एशिया के 19वें संस्करण का कहाँ पर वर्चुअली आयोजन किया गया? तो ये इसका 19वां एडिशन था और इसका आयोजन किया गया है हैदराबाद में। ध्यान रखिएगा बायो एशिया जनरली आपके हैदराबाद में ही हमेशा आयोजित होता है। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। विषय भी आपको जरूर ध्यान रखना है। तो इस बार का विषय था फ्यूचर रेडी, क्या भविष्य के लिए तैयार रहो। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में कहाँ पर समुद्र तट महोत्सव सी पौंडी 2022 का आयोजन किया गया? तो ये जो महोत्सव है वो आयोजित हुआ है पुडुचेरी में। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में किस शहर में स्मार्ट सिटी स्मार्ट शहरीकरण सम्मेलन का आयोजन हुआ है? तो ये शहर आपका सूरत है। ध्यान रखिएगा सूरत शहर में इसका आयोजन किया गया है। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन है, इसका आयोजन किस भारतीय शहर में किया जाएगा? तो ये जो आपका क्रूज सम्मेलन है ये आयोजित होगा इस साल मुंबई में। ध्यान रखिएगा कि पहली बार इस प्रकार का कोई सम्मेलन आयोजित हो रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और आयोजन हमारे मुंबई में किया जाएगा। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इस महीने यानी कि जून 2022 में डब्ल्यूटीओ का जो बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन है, इसका आयोजन कहाँ पर होगा? तो जहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है वहीं पर आयोजन होगा, यानी कि जिनेवा में आयोजन किया जाएगा। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आप लोग ये देख सकते हैं कि ये जो बारहवीं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है, इसका आयोजन 12 से 15 जून तक डब्ल्यूटीओ के हेडक्वार्टर जिनेवा में आयोजित किया जाएगा। आपको ये ध्यान रखना है कि इस साल जो इसका ये बारहवां सम्मेलन है, इसको कजाकिस्तान के द्वारा को होस्ट किया जाएगा। कौन कर रहा है? कजाक कजाकिस्तान इसको को होस्ट करेगा। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में एशिया का जो सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला है, जिसका नाम है आहार, इसका आयोजन किसने किया? तो इसका जो आयोजन है वो किया गया A P E D A के द्वारा। किसके द्वारा? A P E D A के द्वारा किया गया। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। जब हम लोग A P E D A की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है agricultural and processed food product export development authority. तो इसने I T P O के साथ में मिलकर के नई दिल्ली का जो प्रगति मैदान है वहां पर आयोजन किया है। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में जो हुनर हाट का इकतालीसवां संस्करण है, इसका आयोजन किस शहर में किया गया? तो ध्यान रखिएगा इसी साल आपका चालीसवां संस्करण भी हुआ था जो कि मुंबई में आयोजित हुआ था। और इकतालीसवें संस्करण की बात करें तो वो आपके ताज नगरी आगरा में किया गया। यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 9 मई 2022 को United Nation Convention to Combat Desertification यानी कि मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए जो आपका कॉप 15 है ये किस देश में आयोजित किया गया? तो ध्यान रखिएगा इसका आयोजन किया गया है आइवरी कोस्ट में। कहाँ पर? आइवरी कोस्ट में इसका आयोजन किया गया। ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। विषय की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस साल का विषय भी महत्वपूर्ण है। विषय क्या रहा? Land life legacy from scarcity to prosperity, ये इसका विषय रहा था। कॉप 14 की बात करें तो ये जब आयोजित किया गया था तो हमारे नई दिल्ली में आयोजित हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है।
अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में अभी रायसीना डायलॉग का आयोजन किया गया है, तो आपको बताना है कि इसमें बतौर मुख्य अतिथि कौन शामिल हुआ था। तो मुख्य अतिथि के तौर पर इसमें शामिल हुई थी उर्सुला वान डर लियोन। कौन है ये? तो यूरोपीय कमीशन का नाम आपने सुना होगा। यूरोपियन कमीशन की ये इस समय हेड हैं और ये आपकी मुख्य अतिथि के रूप में इसमें शामिल हुई थी। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब जब भी आपसे रायसीना डायलॉग के बारे में पूछा जाएगा तो यहाँ से कई सारे प्रश्न बनते हैं। आपको पहले ये ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ का जो विदेश मंत्रालय है वो ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के साथ मिल करके इसे आयोजित करता है। इस बार की हमारी जो चीफ गेस्ट हैं वो उर्सुला वान डर लियोन थी। और विषय की अगर हम बात करते हैं तो इस साल का विषय था Terra Nova impassioned impatient and imperilled, ये इसका विषय था। ध्यान रखिएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 में किस देश में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सत्र के आयोजन को मंजूरी मिली है? तो ये वैसे घोषणा काफ़ी पहले हुई थी। हमारे देश भारत की जो आर्थिक राजधानी मुंबई है वहाँ पर इसका आयोजन किया जाएगा। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फिडे शतरंज ओलंपियाड 2022 का आयोजन किस भारतीय शहर में किया जाएगा? ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है और अभी इसका जो मैस्कोट है वो भी हमारे तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन साहब ने लॉन्च किया है। मैस्कोट का नाम क्या है ये आप मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा। चेन्नई में इसका आयोजन होगा। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आख, अगला प्रश्न है कि convention on conservation on migratory species of bird animal यानी कि जो सीएमएस का कॉप थर्टीन है इसका आयोजन 2020 में कहां पर हुआ था? तो ये प्रश्न ऑलरेडी बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है, तो जरूर ध्यान रखिएगा। इसका आयोजन गांधीनगर जो कि गुजरात की राजधानी है वहां पर किया गया था। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगर हम बात करते हैं इसके मैस्कॉट की तो ध्यान रखिएगा जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है यानी कि जिसे आप गोडावन या गिबी भी कहते हैं, जो कि आपके गुजरात का राजकीय पक्षी है, वो इसका यहाँ पर मैस्कॉट रहा था। तो ए ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस है इसका 108वां संस्करण कहाँ पर होगा? हालांकि ये आयोजन एक बार फिर से टाल दिया गया है, लेकिन ये प्रस्तावित आपके पुणे में है। ये ध्यान रखिएगा कि पुणे में इसका आयोजन किया जाना है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि पहली राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप का आयोजन पिछले साल किस राज्य में किया गया था? तो ये जो आयोजन है ये उड़ीसा राज्य में किया गया था। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट। तो इस प्रकार से जो भी आपके महत्वपूर्ण प्रश्न थे उन सभी प्रश्नों को हमने डिस्कस कर लिया है। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो नीचे कमेंट में लिखिएगा yes I can do it. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।